हाय गाइस, इस वीडियो में हम और तरह के स्वैप के गेम्स ट्राई करेंगे। पर्पज़ वही है, मैं चाहता हूँ कि तुम मेमोरी को अच्छे से समझें। तो मैं कुछ और तरीके से स्वैप करके देखता हूँ। पिछली बार तो स्वैप नहीं हुआ था, इस बार देखिएगा। मैंने कहा int age equal to person one की एज, पर्सन वन की age equal to person two की एज, पर्सन टू की एज इक्वल टू एज। ठीक है, जिसको ये थोड़ा सा कम समझ में आ रहा है तो बेटा मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, पिछली वीडियो देखिए, फिर आपको ये समझ में आएगा। ठीक है, अब इसी तरह से मैं यहाँ पर नेम को स्वैप करने की कोशिश करूँगा। तो गेम प्लान वही रहेगा। जब मैं कर चुका हूँगा तो मैं आपको कहूँगा हाँ जी मेरी तरफ से ये हो गया है। तो अब आप इन दो लाइनों से ए टेन बी ट्वेंटी प्रिंट होने वाला है। तो आप बताइए कि स्वैप होने के बाद क्या प्रिंट होगा, एक्चुअली स्वैप होगा या नहीं होगा, ये आप फिगर आउट कीजिए वीडियो को पॉज करके। जब आप फिगर आउट कर चुके हों तो वीडियो को दोबारा प्ले कीजिएगा और सुनिएगा कि मैं क्या बोल रहा हूँ। तो मैं रन कर देता हूँ। अब मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आप पॉज करके सोच के दोबारा आप वीडियो देख रहे हैं। मैं रन करता हूँ, जो आंसर आएगा उसे एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा। तो स्वैप हो गया, ए टेन बी ट्वेंटी पहले था स्वैप से, स्वैप के बाद बी ट्वेंटी ए टेन आया। तो now I will try to explain what happened and why did it work. Let's see. तो हमको इतना ही कोड काफ़ी है, ठीक है, या चलो पूरा ही रख लेते हैं। ये मेन वाला कोड से यहाँ तक का हम सारा कोड रख लेते हैं। देखिए, तो पहले जब कोड चालू हुआ तो कोड हमेशा मेन में चालू होता है। मेन की पहली लाइन है ये, पी वन पर्सन बना, उसका स्पेस एलोकेट हो गया। P one dot age equal to ten, तो उसमें एज की वैल्यू टेन सेट हो गई। पी वन डॉट नेम, तो फोर के पे गए, नेम सेट हो गया ए के बराबर। P two equal to new person, space allocate हुआ हीप के अंदर। पी टू डॉट एज, तो फाइव के की एज सेट हो गई twenty. P two dot name, तो यहाँ पर नेम हो गया B. P one dot says hi call हुआ, तो इस कंटेक्स्ट में एज और नेम को यूज़ करते हुए ए टेन सेज हाई प्रिंट हो गया। P two dot say hi call करने पर बी ट्वेंटी प्रिंट हो गया। अब आपने स्वैप वन कॉल कर दिया, तो कोड आया स्वैप वन में। पर्सन वन ने पी वन को रिसीव किया, पी टू को रिसीव किया पर्सन टू ने, दैट इज़ यहाँ पर फोर के आ गया और पर्सन टू में आ गया फाइव के। अब ये लाइन देखिए, एज इक्वल टू person one dot age. तो फोर के की एज को तुम यहाँ ले आए, फोर के पे गए, उसकी एज को यहाँ ले आए ten. Person one dot age equal to person two dot age, four K की एज में लिख दें, क्या लिख दें, फाइव के की एज लिख दें, तो यहाँ चेंज आ गया ट्वेंटी। पर इस लाइन से person one dot age four K की एज पे जाके लिख दिया क्या, पर्सन टू डॉट एज, ऊपर वाले की एज उठाई और यहाँ पटक दी। Person two dot age equal to age, five K की एज पे जाके लिख दें age, age which is ten, तो यहाँ पर टेन आ गया। ठीक है, अब नेम भी केस में भी सेम होगा, name equal to person one का नेम, पर्सन वन का नेम मतलब फोर के से नेम उठाया, यहाँ ए आ गया। Person one dot name equal to person two dot name, person one dot name यहाँ गए, फोर के के नेम में पर्सन टू का नेम बी आ गया। Person two dot name equal to name, तो फाइव के के नेम में जाकर नेम उठा के रख दिया तो ए हो गया। तो असल में जो चेंज हो रहे हैं ना बेटा वो हीप में हो रहे हैं, ये इंपॉर्टेंट बात है। अब स्वैप फंक्शन खत्म हुआ तो हम ड्रॉप होके हीप में पहुंचे, मेन में पहुंचे। उसने P one dot say hi print किया, तो फोर के का से हाई प्रिंट करने पर इस बार बी ट्वेंटी प्रिंट होगा, यहाँ चेंज हो चुका है। और P two dot say hi से ए टेन प्रिंट होगा क्योंकि वहाँ चेंज हो चुका है। That is why this changed. तो अगर आपको ये नहीं समझ में आया है, वीडियो को रिवाइंड करके दोबारा से देखिए, अच्छे से समझिए, मेमोरी को समझना बहुत ज़रूरी है। और नेक्स्ट क्वेश्चन में एक और गेम करेंगे हम स्वैपिंग के अराउंड ही, उसको फिगर आउट करने की कोशिश कीजिएगा, फिर हम आगे बढ़ेंगे। Thank you very much, bye bye.